दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल AMU CLASSES के कला टेस्ट सीरीज मैराथन क्लास के रात के आठ बजे के आज के श्रृंखला में। तो मित्रों, डेली की तरह आज भी बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला आपके स्क्रीन पे मौजूद है और वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे है वो कह रहा है, शिमला के कालीबाड़ी मंदिर के दीवारों पर किस कलाकार ने मां दुर्गा के दस महाविद्या के चित्र उकेरे हैं? ठीक है, मां दुर्गा के दस महाविद्या के चित्र उकेरे हैं कहाँ पे? शिमला के कालीबाड़ी मंदिर के दीवारों पे। क्या सतीश गुजराल ने वो बनाया है, के जी सुब्रमण्यम साहब ने, हिम चटर्जी ने या सनत कुमार चटर्जी? तो पहले प्रश्न की आगाज हो चुकी है और आपके उत्तर की शुरुआत हो जानी चाहिए मेरे उत्तर से पहले। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न के उत्तर की। और पहला प्रश्न जो है उसका सही जवाब होगा डी, सनत कुमार चटर्जी ने। ठीक है, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है कि गुप्त काल के शासकों का जो राजकीय चिन्ह था, ठीक है, कहाँ के? गुप्त काल के जो शासकों का राजकीय चिन्ह था वो क्या था? सिंह, कपोत, गरुड़ या मयूर? तो चलिए तीस प्रश्नों की श्रृंखला आज भी है डेली की तरह, और बेस्ट अपना आपको देना है, कितना सही रहा ये आपको अपना साबित करना है। वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहते हुए। दूसरा प्रश्न हमारे स्क्रीन पे है और गुप्त काल के शासकों का जो राजकीय चिन्ह था वो क्या है पूछ रहा है। तो, तो मित्रों वो था गरुड़। क्या था? गरुड़। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न का कहना है कि इनमें से कौन से चित्रकार के चित्रों का शीर्षक अनटाइटल्ड रहता है? इनमें से वो कौन से क्या हैं चित्रकार हैं जिनके चित्रों का जो शीर्षक है, जो थीम है, वो हमेशा क्या रहता है? अनटाइटल्ड रहता है। क्या वो विद्यासागर उपाध्याय हैं, नाथूलाल वर्मा है, लास्य उपाध्याय या विजय कुलकर्णी? ठीक है, तो चित्रों का विषय अनटाइटल्ड रहता है हमेशा उस चित्रकार के। और मित्रों वो चित्रकार हैं आपके विद्यासागर उपाध्याय जी। ये राइट आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा।
अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे देखिए, हिंदी प्रदीप और माधुरी, हिंदी प्रदीप और माधुरी, ये दोनों जो पत्रिकाएँ हैं, ये पत्रिकाएँ प्रकाशित की जाती हैं कहाँ से? दिल्ली से, बनारस से, मुंबई से या इलाहाबाद से। तो चलिए वीडियो को लाइक और प्यारा सा प्यारा शेयर जरूर कर दीजिएगा, ताकि बाकी लोग भी जो नए हैं वो आपके हेल्प से इस टीम का हिस्सा बन सकें और हमें भी एक मुकाम दे सकें, ठीक है। और वो सब है आपसे पॉसिबल, आप ही इस चैनल के कर्ता धर्ता हैं मित्रों, आपसे ही हम हैं। तो ये चौथा प्रश्न है हमारा और इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा डी, इलाहाबाद से। अगले प्रश्न की तरफ रुख बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन का पांच नंबर, मेवाड़ की मूर्तिकला नामक पुस्तक के लेखक हैं। मेवाड़ की मूर्तिकला, इस पुस्तक के राइटर कौन है? Lucy Smith, Vikram Seth, Vishnu Prakash Mali, R Shiv Kumar. किसे जानते हैं हम राइटर के रूप में मेवाड़ की मूर्तिकला के? तो मित्रों मेवाड़ की मूर्तिकला के राइटर हैं विष्णु प्रकाश माली। अगला है मछुआरिन, इनमें से कौन से कलाकार का बनाया चित्र है? मछुआरिन चित्र का नाम है और चित्रकार कौन है? एस एन सुजा साहब हैं, गायतोड़े, वेद नायर या के एच आरा। तो सुपर प्रश्नों की सीरीज है, सुपर टेस्ट सीरीज है आज भी आपके तीस प्रश्नों की, और शुरू से अंत तक बने रहते हुए अपने परफॉर्मेंस को साबित करिएगा। डेली पढ़ते रहने का बेनिफिट यह है कि आपके दिमाग में हमेशा प्रश्न अपडेट रहेंगे उत्तरों के साथ, और इसका बेनिफिट आपको एग्जाम में मिलेगा। तो छह नंबर प्रश्न है और इसका सही जवाब है गायक तोड़े, ठीक है। अगला प्रश्न है, ये डिजाइनर आर्ट नामक पुस्तक के लेखक हैं। और डिजाइनर आर्ट ये जो पुस्तक का नाम है, इसके राइटर कौन है? Paul Redd, Shobhaa De, Jagdish Dey या मुकुल चंद्र डे, ठीक है। और डिजाइनर आर्ट ये पुस्तक किसने लिखी?
तो मित्रों, इस पुस्तक को लिखने वाले हैं पॉल रेड जी। कौन? Paul Red. अगला प्रश्न है, पूछ रहा है सबसे पहले राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का डिजाइन किसने तैयार किया था? फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का जो डिजाइन था वो किसने तैयार किया था? नंदलाल बोस ने, अनुपम सूद ने, रामकुमार या सुकुमार। ठीक है, तो चलिए ये क्लास आपकी चलती है टीजीटी पीजीटी आर्ट से संबंधित जो तैयारी करते हैं बच्चे, उनके लिए, चाहे वो किसी भी राज्य के हों, तो खुद बनिए और दूसरे को भी जोड़िए, क्योंकि आप ही हैं हमारे इस टीम का हिस्सा जो हमें यहाँ तक लेके आए हैं। हम तो सिर्फ पढ़ाते हैं, आप तो जो है कई लोगों को जोड़ते हैं, अच्छे प्यारे कमेंट्स, लाइक सब कुछ करते हैं मित्रों, तो आपका श्रेय हमसे ज़्यादा जाता है इसमें। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा डी सी कुमार। अगला जो प्रश्न हमारा स्क्रीन पे है वो कह रहा है कि भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? अब वर्तमान जो राष्ट्रीय ध्वज हमारा है इस समय तिरंगे का, भारत का, उसको किसने सजाया है, किसने तैयार किया है? वो तो था प्रथम किसने किया था। अब जो प्रेजेंट टाइम में हम अपने झंडे में यूज करते हैं डिजाइन, उसको तैयार करने वाली शख्सियत कौन है पूछ रहा है। सुकुमार मित्र हैं, सचिन प्रसाद बोस हैं, पिंगली वेंकैया या इनमें से कोई नहीं। तो इस समय ये प्रश्न संख्या नौ है आपके स्क्रीन पे, नौवें प्रश्न पे हैं आप, और नौवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो आपका हो जाएगा मित्रों सी पिंगली वेंकैया के द्वारा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है दस नंबर, मार विजय, ध्यान देखिएगा, में किस कहानी का उल्लेख मिलता है? जो मार विजय है, अजंता की मार विजय, ठीक है, एक मूर्ति है और एक चित्र है। तो मार विजय की जो कहानी है, ठीक है, जो स्टोरी है, उसमें जो वर्णन मिलता है, उल्लेख मिलता है, वो मुँह पर बुद्ध की जीत का मिलता है, या बुद्ध के महापरिनिर्वाण की कहानी मिलती है उसमें, या बुद्ध का ध्यानमग्न का जो है वो मिलता है, या सारनाथ में बुद्ध बुद्ध का जो धर्म उपदेश है इससे रिलेटेड है वो मार विजय नामक कहानी जो है मार विजय। यानी सिंपल भाषा में जो मार विजय है वो क्या बताना चाहता है, कौन सी स्टोरी को दर्शाना चाहता है इस विकल्प के अनुसार।
तो मित्रों, वो जो है मोह पर बुद्ध की जीत का उल्लेख करता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन का क्या कह रहा है। पतंग उड़ाती दो लड़कियाँ, पतंग उड़ाती दो लड़कियाँ नामक लघु पेंटिंग इनमें से किस शैली से संबंधित है? गुलेर शैली से, बसोहली शैली से, चंबा शैली से, कुल्लू शैली से। तो चलिए मित्रों, सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर लीजिएगा अगर आप नए हैं तो। बेल आइकन का निशान जरूर दबा लीजिएगा घंटी का, ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दिया करिएगा। इस समय हम ग्यारहवें प्रश्न पे हैं और जो पूछ रहा है प्रश्न हमारा, उसका सही जवाब है डी, कुल्लू शैली। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे देखिए क्या कह रहा है। कन्हाई परिवार किस लिए प्रसिद्ध है? कन्हाई जो परिवार है वो आखिर किस लिए प्रसिद्ध है? राजनेताओं के व्यक्ति चित्र बनाने के लिए, पारंपरिक सोने के चित्र बनाने के लिए, दोनों तरह के चित्र बनाने के लिए, या इनमें से कोई नहीं। कन्हाई परिवार मतलब नाम अलग अलग है लेकिन टाइटल जो है कन्हाई है। ठीक है, तो ये जो कन्हाई परिवार है वो प्रसिद्ध है प्रेजेंट टाइम में कौन सी तरह की कला बनाने के लिए? तो मित्रों वो जो है आपके बारह नंबर प्रश्न है, दोनों तरह की चित्र बनाने के लिए वो लोग विख्यात हैं। राजनेताओं के व्यक्ति चित्र और पारंपरिक सोने के चित्र भी बनाने के लिए वो लोग क्या हैं, मशहूर हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है मित्रों, मौजूद है। प्रश्न कह रहा है तेरह नंबर, किस कलाकार ने उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री के व्यक्ति चित्र बनाए थे? इनमें से वह कौन सा कलाकार है जिसने उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री के व्यक्ति चित्र बनाए? कृष्ण कन्हाई, गोविंद कन्हाई, दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो मित्रों ये जो कन्हाई परिवार है ये मूल रूप से मथुरा का रहने वाला परिवार है, मथुरा में है, और इन्होंने जो है सोने की पारंपरिक चीज़ें और व्यक्ति चित्र बनाने में महारत हासिल की है। और उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री रहे पूर्व अखिलेश यादव जी, उन्होंने जो है बनवाया था व्यक्ति चित्र। ठीक है, और अपने शासन समय में। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा दोनों ही, यानी दोनों ने मिलकर बनाया था।
अगला प्रश्न है, पेंटिंग ऑफ अवनींद्रनाथ। क्या लिखा है? पेंटिंग ऑफ अवनींद्रनाथ। इस पुस्तक के जो लेखक हैं इनमें से कौन है? आर शिवकुमार, प्राणनाथ मांगो, प्रतीक्षा अपूर्व, गीता कपूर। तो चलिए फटाफट अपने कमेंट्स ड्रॉप करते रहिए इनबॉक्स में और देखिए कि क्या रहा आज का सुपर बेस्ट अपने इस चैनल के इस वीडियो में। तो मित्रों, हमारा ये चौदह नंबर प्रश्न है जो इस समय स्क्रीन पे है और इसका सही जवाब है आर शिवकुमार, कला समीक्षक आर शिवकुमार। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, फेलो बुफेलो। फेलो बुफेलो ये एक चित्र श्रृंखला है और इस चित्र श्रृंखला के रचनाकार कौन है? परमानंद चोयल, सनत चटर्जी, नीलिमा शेख या हिम चटर्जी। ठीक है, पंद्रहवें प्रश्न पे है। तीस प्रश्नों में से इस समय आप पंद्रहवें प्रश्न पे हैं। इस समय पंद्रह प्रश्न पे पहुंच चुके हैं, हाफ आपने पूरा किया है, तीस टोटल है और टोटल में कितना आप बेस्ट करते हैं ये आप पे निर्भर करता है, पे डिपेंड करता है आपकी तैयारी पे। इसका सही जवाब है हिम चटर्जी। ठीक है, कौन है? हिम चटर्जी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे इस समय मौजूद है और प्रश्न कह रहा है, तीन पौराणिक देवियां नामक भित्ति चित्र को किस आधुनिक कलाकार ने बनाया था? तीन पौराणिक देवियां क्या है ये? ये एक भित्ति चित्र है, ठीक है, और इसको जिस आधुनिक कलाकार ने रचा था, क्या वो नंदलाल बोस थे या के जी सुब्रमण्यम साहब, सतीश गुजराल साहब या विनोद बिहारी मुखर्जी जी? ठीक है, कॉमन जो हमारा पॉइंट है इस चित्र, इसमें, इस प्रश्न में ये है आपका, ये जो भीत शब्द पूछ रहा है तो भीत चित्रकारी जो है यह है तीन पौराणिक देवियां जो एक भीत चित्र है और जिस आधुनिक कलाकार ने इसे रचा है वो है आपके के जी सुब्रमण्यम साहब। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे आएगा और सत्रहवां प्रश्न आपसे कह रहा है, इच्छाओं का काला बाग, इच्छाओं का काला बाग नामक पेंटिंग किसकी है? विकास भट्टाचार्य, ए रामचंद्रन, मंजीत बाबा, अकबर पद्मशी। तो फटाफट वीडियो को लाइक, फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आप जिस ग्रुप में भी जुड़े हों, जहां भी आप हों, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, अपने फेसबुक पेज पे शेयर कर दीजिएगा। आपका शेयर ही हमारे टीम में और भी मेंबर को जोड़ने के लिए हेल्प करता है। सत्रहवां प्रश्न है हमारा और इसका सही जवाब है मंजीत बाबा का।
अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर, मस्खरा। क्या है? मस्खरा मित्रों नामक चित्र के चित्रकार कौन है? जो मस्खरा है ये चित्र का नाम है और इस चित्र को किसने रचा है? कृष्णा खन्ना ने, कृष्णा रेड्डी ने, के जी सुब्रमण्यम ने या तैयब मेहता ने? किसने? तो मस्खरा नामक चित्र के रचयिता हैं आपके कृष्णा रेड्डी। ठीक है, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है मौजूद और प्रश्न हमारा पूछ रहा है उन्नीस नंबर, किस कलाकार पर केंद्रित कुमार साहनी की एक फिल्म है? कुमार साहनी की एक फिल्म है जो केंद्रित है इनमें से इस विकल्प में एक कलाकार पर, यानी कुमार साहनी के निर्देशन में बनी ये फिल्म जो केंद्रित है इनमें से एक कलाकार पे। तो क्या वो के जी सुब्रमण्यम पे केंद्रित है, मंजीत बाबा पे केंद्रित है उनकी ये फिल्म कुमार साहनी की, तैयब मेहता के या अकबर पद्मसी के? ठीक है, तो प्रश्न समझ गए होंगे आप कि कुमार साहनी द्वारा निर्देशित ये फिल्म जो है केंद्रित है इनमें से एक कलाकार के जीवन पे कह लीजिए, उनके लाइफ पे। तो वो कलाकार हैं कौन? ठीक है, तो मित्रों वो शख्सियत है अकबर पद्मसी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन पे क्या कह रहा है। The king of dark chamber, the king of dark chamber इनमें से एक है। क्या वो एक मूर्ति है ये, या एक चित्र है, या एक भित्ति चित्र है, या इनमें से कोई नहीं है? तो the king of the जो डार्क चैम्बर है वो असल में क्या है? तो तीन में से कोई एक तो है, कोई नहीं है ये तो ऑप्शन नहीं है, एक तो है कोई, लेकिन इन तीनों में से एक क्या है, आखिर उसको क्या कहा जाएगा? मूर्ति कहा जाएगा, चित्र कहा जाएगा या भित्ति चित्र? बीस नंबर प्रश्न है इस समय आपके स्क्रीन पे, दस और प्रश्न आपके बचे हैं। तो बीसवें प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा C, the king of the dark chamber मित्रों वो एक भीति चित्र है। ठीक है, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे देखिए, विकास भट्टाचार्य ने अपनी पहली एकल प्रदर्शनी किस शहर में की थी? कलाकार विकास भट्टाचार्य ने पहली एकल प्रदर्शनी जो की थी वो कौन से सिटी में की थी?
कोलकाता में, बेंगलुरु में, मुंबई में या इलाहाबाद में? तो इस समय आप हैं 21 नंबर प्रश्न के स्क्रीन पे, 30 प्रश्नों में 21वें प्रश्न पे मौजूद हैं आप। और मुझे उम्मीद है पूरा कि बेस्ट, एकदम बेस्ट आप हमेशा करते आए हैं, आज भी आप बेस्ट करेंगे इस आर्ट वीडियो में 30 प्रश्नों की श्रृंखला के। 21वां प्रश्न हमारा जो कह रहा है, इसका सही जवाब मित्रों हो जाएगा ए, कोलकाता में। ठीक है, अगला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे है वो कह रहा है, मंजीत बाबा किस तरह के कला आंदोलन के चित्रकार थे? मंजीत बाबा जो थे वो जिस कला आंदोलन के चित्रकार थे वो किस तरह का कला आंदोलन का था? प्रभाववादी कला आंदोलन के चित्रकार थे, अति यथार्थवादी, यथार्थवादी या घनवादी। ठीक है, प्रश्न को देखिए, प्रश्न में है कुछ नहीं, बस थोड़ा सा घुमाया गया है। कौन से कला आंदोलन के चित्रकार के रूप में पहचाने जाने जाते थे मंजीत बाबा साहब? तो मंजीत बाबा साहब जो है अति यथार्थवादी कला आंदोलन के चित्रकार के रूप में जाने जाते थे। अगला जो प्रश्न है आपके स्क्रीन पे वो कह रहा है हमारा 23 नंबर, इनमें से वह कलाकार जो अपने चित्र श्रृंखला को प्रोजेक्ट कहता था, यानी जो भी अपनी वो चित्र श्रृंखला बनाते थे उन्होंने उनको प्रोजेक्ट नाम दिया, प्रोजेक्ट कहते थे, पुकार चित्र श्रृंखला ना कह करके कहते थे, वो कहते थे प्रोजेक्ट। ठीक है, प्रोजेक्ट कहते थे। तो कौन थे वो कलाकार? अवनींद्रनाथ टैगोर कहते थे ऐसा अपने चित्र श्रृंखला को, नीलिमा शेख कहती थी, अंजलि इला मेनन कहती थी या लक्ष्मण पै साहब कहते थे। तो चलिए मित्रों, काफी करीब हैं आप अपने फाइनल सबमिट के, 23 नंबर प्रश्न पे हैं इस समय, यानी 23वें प्रश्न पे हैं। जो पूछ रहा है हमारा प्रश्न उसका सही जवाब है डी, लक्ष्मण पै साहब कहते थे अपने चित्रों को प्रोजेक्ट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे उन्हीं से रिलेटेड है। लक्ष्मण पै ने इनमें से किसका व्यक्ति चित्र बनाया था? पै साहब ने जो व्यक्ति चित्र बनाया था इस ऑप्शन में से किनका बनाया था? अपने पिता का, अपनी माँ का, दोनों लोगों का या इनमें से कोई नहीं। वह कलाकार जो अपने चित्र श्रृंखला को प्रोजेक्ट कहता था, उन्होंने जो व्यक्ति चित्र बनाया इनमें से किसका बनाया था? सिर्फ अपने फादर का, सिर्फ अपने मदर का, बोथ ऑफ ईच अदर दोनों का, या इनमें से कोई नहीं।
ठीक है, अच्छा प्रश्न है, सुपर प्रश्न है, 24 नंबर है और इसका सही जवाब है मित्रों बी, अपने माता का उन्होंने चित्र बनाया था। इसके अलावा उन्होंने नेहरू का भी व्यक्ति चित्र बनाया था। किनका? नेहरू का। अगला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे है वो है आपका 25 नंबर। गुलाम रसूल संतोष ने किसके निर्देशन में चित्रकला की शिक्षा प्राप्त की थी? जी आर संतोष यानी गुलाम रसूल संतोष किसके निर्देशन में यानी किसके देख रेख में अपने चित्रकला की शिक्षा ग्रहण की थी इस कलाकार ने? एन एस बेंद्रे के देखरेख में, अवनींद्रनाथ टैगोर के देखरेख में, गगनेंद्र नाथ टैगोर के देखरेख में या सुधीर रंजन खस्तगीर के देखरेख में। ठीक है, या फिर आप प्रश्न को ऐसे पूछ सक, कह सकते हैं कि गुलाम रसूल, गुलाम रसूल संतोष के कला शिष्य कौन थे, कह लीजिए। जब चित्रकला की शिक्षा उन्होंने इनमें से किसी के साथ प्राप्त की थी देखरेख में, तो जाहिर सी बात है उनके वो गुलाम रसूल के गुरु हुए, तो ये भी कह सकते हैं, तरीका ये भी है आपका पूछने का प्रश्न। तो इसका सही जवाब है मित्रों ए, एन एस बेंद्रे के छत्र छाया में, देखरेख में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है 26 नंबर। गुलाम रसूल संतोष को ललित कला अकादमी का जो राष्ट्रीय पुरस्कार था वो कितनी मर्तबा मिला था, कितने टाइम? ठीक है, तीन बार, दो बार मिला था, चार बार मिला था, तीन बार मिला था या सात बार मिला था? जी आर संतोष साहब, जिन्होंने कला की चित्रकला की शिक्षा एन एस बेंद्रे के छत्रछाया में ली थी, अभी आपने ऊपर पढ़ा थोड़ी देर पहले, तो उन्हें कला की शिक्षा में जब अपना लिया और कला में वर्क किया तो ललित कला अकादमी ने उन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा उनकी कला, उनकी काबिलियत के लिए। सवाल यह है कितनी बार नवाजा? तो मित्रों तीन बार उन्हें नवाजा गया था। कितनी बार? Three time. आगे आइए, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, प्रश्न संख्या 27 यानी 27 नंबर। भारत में इनमें से पाप कला के चित्रकार कौन है? इनमें से, इन चारों में से भारत में पाप कला के चित्रकार के रूप में हम क्या रामेश्वर ब्रूटा को जानते हैं, भूपेन खक्कर साहब को जानते हैं, गणेश पाइन साहब को जानते हैं या फिर अपर्णा कौर जी को जानते हैं? तो चलिए मित्रों, काफ़ी करीब हैं आप अपने फाइनल सबमिट के। कमेंट्स को फटाफट देते रहिएगा मेरे उत्तर से पहले, ताकि आपको अपनी टेस्ट की काबिलियत पता चले कि आपने जो तैयार किया है वो आपको भूला तो नहीं, सब कुछ क्लियर है आपका, आपके जहन में, आपके दिमाग में ताज़े हैं पूरे।
और नहीं है तो उसको रिपीट कर लेंगे तो फिर जो है भूलना नहीं चाहिए दोबारा आगे, ये आपको होना चाहिए। तो इसका सही जवाब जो है मित्रों हो जाएगा भूपेन खक्कर, यानी बी राइट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कह रहा है अट्ठाईस नंबर, किस आधुनिक कलाकार ने हत्यारा नामक चित्र बनाया? के एस कुलकर्णी, शारदा चरण उकील, संजय भट्टाचार्य या गणेश पाइन। हत्यारा, ठीक है, चित्र का नाम है। आपसे चित्रकार का नाम पूछा जा रहा है और वीडियो में को पूरा देखा करिए। आप लोग थोड़े से ढीले हो गए हैं, सब्सक्राइबर जो हमारे हैं कुछ लोग जो है, और इसका रीज़न भी मुझे पता है कि एग्ज़ाम जब तक आप लोग को नहीं दिखेगा डेट तब तक आप लोग जो है थोड़ा सा ढीले हो जाएंगे, और अचानक से जब सडनली आपका एग्ज़ाम डेट जो है क्लियर हो जाएगा तो आप लोग जो है घबराहट में इधर उधर पढ़ना शुरू करेंगे, तो आप लोग चाहेंगे कि सब कुछ एक ही बार मिल जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है मित्रों। इसलिए डेली पढ़ेंगे तो आपके ही भार जो है कम रहेंगे बैलेंस का सर पे, चूँकि टेंशन नहीं रहेगा कि हमने ये नहीं पढ़ा वो नहीं पढ़ा। तो इसका सही जवाब है डी, गणेश पाइन का बनाया चित्र है हत्या। अगला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे है वो है सेकंड लास्ट प्रश्न, यानी उनतीस नंबर प्रश्न। किस आधुनिक कलाकार ने त्रिवेणी कला संगम की स्थापना की थी? त्रिवेणी कला संगम, इसकी स्थापना के एस कुलकर्णी साहब ने की, संजय भट्टाचार्य ने, गोपी गजवानी ने या फिर के वेंकटप्पा ने। त्रिवेणी कला संगम की स्थापना करने वाले कलाकार इनमें से कौन है? सेकंड लास्ट प्रश्न है स्क्रीन पे, तीस में से उनतीसवें पे इस समय है, टोटल तीस। कितना रहा आपका बेस्ट, ईमानदारी से कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा पूरा फाइनल करने के बाद। इसका सही जवाब है मित्रों ए, के एस कुलकर्णी ने स्थापना की त्रिवेणी कला संगम की। और वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिए आपसे क्या पूछ रहा है। प्रश्न संख्या तीस हमारा कह रहा है आपसे, भारत की वह आधुनिक कलाकार जो अपनी पेंटिंग के पीछे, अपने पेंटिंग के पीछे अंगूठे का निशान लगाती हैं, लगाती हैं मतलब प्रेजेंट टाइम में जिंदा हैं और वह कर रही हैं। क्या वो जया अप्पा स्वामी हैं, अर्पिता सिंह, अर्पण डाकोर या अंजलि इला मेनन? मैंने आपसे कहा था कि कभी-कभी प्रश्नों के भाव को पढ़ के भी विकल्प देख के अंदाजा लगाया जा सकता है। जैसे कि इस प्रश्न ने कहा है अपनी पेंटिंग के पीछे अंगूठे का निशान लगाती हैं। लगाती हैं मतलब प्रेजेंट टाइम में जीवित हैं और कार्य कर रही हैं। अब इस पूरे विकल्प में आपको देखना है कि कौन कलाकार इनमें से जीवित है। अगर जो जीवित है पहले उसको मार्क कर लेना है, फिर उसमें से आपको चुनाव करना है। ठीक है, तो ये भी एक तरीका है। हाँ, अब उसमें ये होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि हाँ भाई इसमें से ये कलाकार अभी वर्क में है, तब आप क्लियर कर पाएंगे। अगर आपको पता नहीं है तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। ठीक है, तो ये तीसरा प्रश्न है हमारा जो हमसे पूछ रहा है, और इसका सही जवाब है मित्रों डी, अंजलि इला मेनन ऐसा करती हैं। ठीक है, अपनी पेंटिंग बनाती हैं और अंगूठे का निशान लगाती हैं। अभी भी प्रेजेंट टाइम में है, अस्सी प्लस की उम्र में अपना वर्क कर रही हैं। ठीक है, तो चलिए मित्रों, उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो और उसमें बताए गए तीस प्रश्न आपको बेहद पसंद आए होंगे। तो प्यार मोहब्बत के साथ आगे बढ़ाइएगा वीडियो को और बने रहिएगा शुरू से अंत तक और आगे भी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।